तीमुथियूस के नाम पॉलूस प्रेरित की दूसरी पत्री चौथा अध्याय पर कानों की खुजली के कारण अपनी अभिलाशाओं के अनुसार अपने लिए बहुतेरे उपदेशक बटोर लेंगे और अपने कान सत्य से फेर कर कठा कहानियों पर लगाएंगे पर तु सब बातों में सावधान रहे दुख उठा सुसमचार प्रचार का काम कर और अपनी स पुरी कर ली है मैंने विश्वास की रखवाली की है भविश में मेरे लिए धर्म का वह मुकुट रखा हुआ है जिसे प्रभु जो धर्मी और न्याई है मुझे उस दिन देगा और मुझे ही नहीं बरन उन सब को भी जो उसके प्रगट होने को प्रिये जानते हैं मेरे पा गलतिया को और तीतुस दल्मतिया को चला गया है केवल लूका मेरे साथ है मरकुस को लेकर चला आ क्योंकि सेवा के लिए वह मेरे बहुत काम का है तुखिकुस को मैंने इफसुस को भेजा है जो बागा मैं तरुआस में कर्पुस की हाँ छोड़ आया हूँ जब तू आए तो उसे और पुस्तकें विशेश करके चर्म पत्रों को लेते आना। सिकंदर ठठेरे ने मुझसे बहुत बुराईया की हैं प्रभु उससे उसके कामों की अनुसार बदला देगा तू भी उससे सावधान रहे क्योंकि उसने हमारी बातों का बहुत ही विरोध किया मेरे प प्रभु मेरा सहायक रहा और मुझे सामर्थ दी ताकि मेरे द्वारा पूरा पूरा प्रचार हो और सब अन्य जारती सुन ले और मैं तो सिही के मुह से छुडाया गया और प्रभु मुझे हर एक बुरे काम से छुडाएगा और अपने स्वर्गी राज में उध्धार करके पहुचाएगा उसी की महिमा युगानियो घोती रहे आमीन त्रिस्का और अक्विला को और उने सिफुरुस के घराने को नमस्कार इरास्तुस कुरंथुस में रह गया और त्रिफमुस को मैंने मिलेतुस में बिमार छोड़ा है जाडे से पहले चले आने का प्रयत्न कर तेरी आत्मा के साथ रहे तुम पर अनुग्रह होता रहे।